सीकर में प्रदान मंत्री मोदी की सौगात के विकास परियोजनाओं का किया शिला न्यास और लोकार पड़ पियमोदी ने किसान सम्मानेदी की चौदवी किष्ट की जारी किसानों को खादे में भेजे गए 17,000 करोड कहा हमारी सरकार किसानों का दुख दर्द समशने वाली है पियमोदी ने सवालाख पियम किसान समर्दी केंटर का किया शुभारम कहा खेती से जुड़ी हर जानकारी मिलेगी पियमोदी बोले देश में यूरिया की बोरी सस्ती होकर 266 रुपए हुई 9 साल में किसानों के हित्में फैसले लिए गए सीकर में बोले हिल्थ मिनिस्टर मनराविया कहा विकास वात की नई राजनीती को पियमोदी ने बढ़ाया अजनता को मिली कई सवकार सीकर में वीजेपी की रैली में पियम मोदी संबोधन में कॉंग्रेस पर निशाना साथ थे उन्होंने कहा कॉंग्रेस ने लूट की दुकान सजाई बाज़ार लगाया पियमोदी ने लाल डायरी का जखर किया कहा कॉंग्रिस के करफशन का प्रतीक लाल डायरी के पन्ने खुले तो अच्छे अच्छे निप्टेंगे पियमोदी का गहलोद पालेट पर निशाना कहा सिर्फ वर्चेसु की लडाई में चार साल बर्बाद किये चार साल सोने वाली काम का हिसाब कैसे देंगे कॉंग्रिस की गैरेंटी पर पियमोदी का प्रहार कावी जेपी ने मुफ्त राशन और मुफ्त गोरोना वैक्सन दी सीम गहलोत पर बोले पीमोदी गहलोत को उत्तम स्वास्त की काम ना की कहा कुछ कठनाई होने से कारक्राञ में नहीं आ पाय गहलोत PMOD के राजिस्तान दौरे पर CMGALOT का ट्वीट लिखा PMO ने मेरा तीन मिनट का भाशड हटा दिया CMGALOT के आरोप पर PMO का जवाब लिखा हाल फिलाल में गैलोथ को चोट लगी हसुधा ना हो तो कारक्रम में जरूर आए PMO के ट्वीट पर CMGALOT का जवाब लिखा प्रस्तावित कारक्रम में मेरा संबोधन था कल राद बताया गया कि संबोधन नहीं होगा CMGALOT का PMOD पर प्रटवार कहा लाल डायरी का हवा सभी को मोहरा बना रहा PM को लाल टमाटर पर बात करनी चाहिए सीकर में अगरी कल्चर प्रड़क्ट के लगी प्रदर्शनी PMOD ने प्रदर्शनी का निरिक्षन किया राजिस्तान के बाद गुजरात के दोरे पर PMOD राजकोर्ट म्यूनिस्पल कॉपरेशन की 234 करोड की परियोजना का करेंगे उद्घाटन प्रदान मंतुरी राजकोर्ट इंटरनाशनल एएपोर्ट का करेंगे उद्घाटन 1405 करोड की लागत से 23,000 वर्ग मीटर में तयार हुआ एपोर्ट PMOD नर्मदा का पानी सौरास्ट तक पहुचाने वाली परियोजनाओं का भी उद्घाटन करेंगे करीब 393 करोड की लागत से तयार इस प्रोजेक्ट का एक लाख लोगों को फाइदा हुगा PMOD राजकोर्ट के बाद गान्धी नगर में राजकी मंत्रियों के साथ करेंगे बैठक राज में हो रहे कामों की करेंगे समयक्षा मनिपुर के मुद्धे पर संसत में होगा हंगामा लोग सभा में विपक्ष की जोरदार नारेबासी राजिस सभा में भी दोनों पक्ष की ओर से जम कर नारेबासी की गई मोधी मोधी और इंडिया इंडिया के नारे लगे संसद में विपक्ष का आज फिर प्रदर्शन काले कपलों में संसद पहुचे विपक्षी सांसद मनीपुर के मुद्धे पर जताया विरोड काले कपलों में प्रदर्शन पर बोले शची थरूर कार्मनी पुर में जो हुआ उससे देश में अधेरा हमारे कपलों में भी दिखना चाहिए अधेरा प्यूश कोयल का काले कपड़ों में प्रदर्शन पर अट्रैक विपक्ष के तन्मन में काला काले कपड़ों में क्या कारणामी चिपाना चाहते हैं प्यूश कोयल का बयान का विपक्ष का आज और कल भी काला है दिन काला है और काला काम भी है नहीं सहेगा हिंदुस्तान केंद्रिय मंत्री प्रहलाद जोशी का विपक्ष पर दंज का विश्वास प्रस्ताव काले कपड़े से कुछ नहीं होगा बाद में काला पहन कर घूमना पड़ेगा कानून मंत्री में एकबाल का विपक्ष पर पलटो आर का पियम मोदी देश को 2047 तक विक्सित करने में जुटे विपक्ष को ये पसंद नहीं आ रहा मनीपूर को लेकर आउल गांधी का टेक का नरेंदर मोदी आरेसेस के कुछ चुनिंदा लोगों के ही प्रदान बंत्री उनकी विचार धारा नहीं मनीपूर को जला दिया कॉंग्रिस सांसद गौरब गोगोई का बयान का पियम मोदी अपने भाशर में मगन वे मनीपूर के लोगों के घावों पर नमक छिड़क रहे हैं संजेर राउट का पीम मोधी पर निशाना का पिछले आट दिन से मनीपूर पर पीम का ध्यान दिलाने में लगा विपक्ष जवाब नहीं दे रहें पीम कॉंग्रेस सांसद नासिर हुजैन का टेक का मनीपूर पर जवाब से भाग रही सरकार लेकिन सच को सामने लाकर रहेगा विपक्ष अविश्वास प्रस्ताव पर बोले दिररंजन चौधरी कहा कली शुरू होनी चाहियती चर्चा हमारे पास कोई विकल्प नहीं प्रस्ताव हमारी मजबूरी राम गोपाल यादो का बयान का अविश्वास प्रस्ताव मन्जूर हो गया तो चर्चा हो प्रस्ताव को जवाब दे पियम मनिपुर कांड पर अकिलेश का बीजेपी से सवाल पूछा एक नौवी नमबर वन होने पर महिलाओं को आप कैसा होगा सम्मार अविश्वास प्रस्ताव को लेकर बोले आरजेटी सांसद मनोज्जा मनिपुर के लोगों के प्रती जवाब देही के लिए प्रस्ताव लाए संसद में मालिका आजुन खर्गे के कमरे में विपक्षी दलो की मीटिंग सदन को लेकर रन्नीती बनी विपक्षी गडबंधन पर विदेश मंत्री जैशंकर का टैक का खुद को इंडिया कहने वाले इंडिया के हित नहीं सुन पा रहे है ये दुर्भा के 29-30 जुलाई को मनी पुराएगी इंडिया गडबंधन के सांसदों की टीम हालात कलेगी जाय सा संसद परिसर में आप सांसद संजय सिंग का धारना चौथे दिन जारी सदन में पूरे मौनसून सत्र के लिए सस्पेंड है संजय संजय सिंग के धारने का कॉंग्रेस कर रही है समर्थन सांसद जेवी मात्री का बयान का देश की मांग सदन में पीम देजवाब मुंबई में आज भी तेज बारिश को लावा इलाके में सड़क पर पानी भरा लोगों को निकलने में हो रही है दिक्कते मुंबई में भारी बारिश से विहार जील ओफ लोग पहले ही भर चुकी है तांसा और तुलसी लेक मारास्ट के वर्धा में सुबा से तेज बारिश घरों में घुसा पानी स्कूलों को किया क्या बंद नागपुर में रादबर मुस्काधार बारिश के इलाकों में चल भराओ लोगों को हो रही है दिक्कते नागपुर में सड़क पर पानी भरने से नागपुर हाईवे अड़े का एंट्री रोड बंद नागपुर के कलमरा इलाके में पुलिया पर पानी भरा कार छोड़कर भागा शक्स बहीकार नरेंद्र नगर में डूबी पुलिया नागपुर के मनेश नगर अंडर पास में बानी भराद जैप्रकाश नगर रोड पर गाड़ियों की लंबी गतारें नागपुर के विरगाओं में बारवे फसे लोगों का रस्क्यू महानगर पालिका के कर्मिचारियों ने बचाया राएगड में बारश के चलते उफनाई पेन और रोहा नदी अलीबाग तालुका का मुदक टखर गाओं बाड़ से घिरा फसे लोग नांदेड में मुस्लधार बारश से हाहकार किन्वट तहसील के उफनते नाले में एक शक्स बहा रतनागिरे में मुंबई गोवा हाईवे पर चटान खिसकी हाईवे पर लगा लंबाचा रतनागिरे में भारी बारश से उफनाई अरजुना नदी राजापुर में बाजार उघरों में पानी घुसा लंगाना में पानी में दूबा भूपा पली परकला आनेच फसी लौरी कैबनेट पर बैटो ड्राइबर्स ने बचाने की गुहार लगाई अईदरबाद में लगातार बारिश के कारण परिशानी बड़ी शहर के कई हिस्सों में जल भराओ तलंगाना के भद्रादरी, कोठा, गुडे में पानी की तेस्धार में वही महिला पुषासिन की टीम तलाश में जुटी लंगाना के मुल्गों में बारिश के बाद अचाना काई बार नैशनल हाई वेग 63 पर पानी भरा लंगाना के मुल्गों में रस्क्यूपूरा, मुत्याला, फॉल्स पे फस्चे सभी 80 टूरिस्ट को बचाया गया, मैडिकल हेल्प दी गई बार के पानी से घिरा ते लंगाना का मंतनी मंडल गोला पुर्रेत खदान, खदान में दस मजदूर ख़से थे लंगाना के सबी सिक्षर संस्थान बंद भारी बारिश की कारण सीम केसिया निदिया देश जमुकश्मीर के श्रीनगर में भारी बारिश, बारिश की वज़े से कुछ हिस्तों में पानी भरा माचल प्रदेश में अगले तीन दिन दक बारिश का अनुवान राज की कई जिलों में औरेंज अलट जारी प्रदेश, भुईसकलन और बादल पटने की बिस संभावना कई लाकों में छाई रहेगी धुन बार प्रभावित सैंज घाटी के तौरे पर पूरस एमजय राम ठाकूर कहा सड़का बुनियादी धाचा जादा अक्षरति ग्रस्त रेटर नोइडा में हिंडन की पानी में वामूली कमी अभी भी डुबे है कई लाके पिजेपी नेतामित मालिवी का ट्वीट लिखा टीमसी के पांच लोगों पर कुछ बिहार की नावालिग लड़की की किरनायव रिवकारोप लड़की पीड़ता की मौद बंगाल के नेता विपक्ष सुवेंदु अधिकारी पहुचे सुप्रिम कोट कलकता है कोट के अपायार दर्श करने के आदेश को दी चुनौती चार अगस्त को सुनुवाई गोपाल में ग्रीमंत्री शाह का सियम शिवराद से लंबा बादचीत अशुनी बैशनो वीडी शर्मन अरुत्त मिश्रम मौजूद थे लखनाओ में सियम योगी का जनता दरबार लोगों की सुनी समस्या लिकारियों को निर्देश दिये तेरा दून में सियम धावी ने नेपाल के चिस्तरिय प्रतिनिजी मंदल के साथ की बैठक कहा नेपाल के साथ रोटी बेटी का संबन्द लद्दा के द्रास के करगिल बैटल स्कूल से सैनिकों के मिलती है खास ट्रेनिंग रॉक प्रॉफ्ट सहित पहाड़ी उद्ध की ट्रेनिंग लेते हैं सेना के जबान गोवा के समुद्र में फसे जहाज का कोस्ट गार्ड ने किया रसकिव रिसर्च टीम के आठवे ज्यानिक समेट 36 लोगों को सुरक्षित निकाला बागेश्वर दाम की पीटादीश्वर पंडित धिरेंद शास्त्री के लंदन में भार्तियेश धरोहरो को वापस लाने का दावा कहा कोहिनूर लेकर लोटेंगे हिंदुस्तान बाबा बागेश्वर ने भारत की बड़ती प्रतिश्टा का जखर करते हुए कहा पहले अंग्रेजों के लेक्चर हम सुनते थे आज वूफ सुन रहे हैं श्रीनगर के पंथा चौक वेस्गैम से रवाना हुआ एक और जथा बालटाल और पहलगाम मार्ग से जाएगा पवित्रमर्नाद गुफा श्रीनगर में अपने अतियासिक रूट पर निकला मुहरम का जलूस पड़ी संख्या में लोग शामिल प्रशासें ने सुबा 6-8 बजे तक दी जासर श्रीनगर में 34 साल बाद लाल चौक से निकला मुहरम का जलूस 1990 में लगाई गई थी पावंदी एलजी मनोस चनहा ने फिर दी जासर केरल के मलबपुरम फॉचे कॉंग्रिस ने तराहुल गांदी आरवेदे शाला के आईजवित कथकली कारक्रम में हुए शामिल अगरा मेट्रो के आईसपी ट्राइल के हुई शुरूआप सीयम योगी ने कहा अगरा वासियो को फरवरी 2024 तक मिल जाएगी मेट्रो की सुबिधा दिली मेरट के बीच राइपी ट्रेल की सुबिधा की जारी है विक्सित 40 मिनट से तैह होगा दिली मेरट की दूरी सीयम योगी आजटनात का बड़ा भयान सीयारपी अपका जिस्थापना दिवस यूपी सीयम योगी का ट्वीट लिखा असाधारन शौर सेवा समरपड का प्रतीक है सीयारपी अप देरराथ दिली की सड़कों पर निकले उफ राजपाल वीके सक्सेना ग्यारह मूर्तियों और तीन मूर्तियों का किया दौरा वीके सक्सेना के साथ विजेपी सांसद मरोश तिवारी और एंडीमस अधिकारी मौजूथे तीनों ने अकबर रोषक शेतर का भी दौरा किया उडीपी वीडियो मुद्धे पर वीजेपी का विरोत प्रदर्शन बैंगलूरू में ग्रीमंत्री जी परमेश्वरा के घर के बाहर जूटे कारे करता पोलिस नहीं रासत का लिया अनाता के उडीपी पहुची एंसी डवली सुदस से खुश्वू सुंदर कॉलेज के टॉयलेट में छात्राओं के वीडियो बनाने के मामले में चांच मामले में विशेश जांच दल कक्या गठन सभी एंगल से की जा रही है जांच एडियम लॉइन ओडर राजेश्वर नाथ हालो कवयान इलाके में अभी शांतिपूल माहौल अपराधियों को जल्द से जल्द किया जाएगा गिरफतार कटियार पुलिस फारिंग में मारे गए सोनू के परिजनों ने मागा इंसाथ तहाप पुलिस ने एंकाउंटर की तरह की हत्या कटियार में बिजली के लिए प्रदर्शन कर रहे लोगों पर पुलिस ने कीती फारिंग, पुलिस की गोली से खुरशीद और सोनू नाम की शक्स की मौत एक खायर बिजेपी सांसर त्रुशील मोधी ने की कटियार फारिंग की जांच की मांग का विहार में तीन-चार घंटे बिजली नहीं मिल रही, मारे गए दो लोगों की परिजनों को मौबज़ा देने की मांग की रखनाव पुलिस ने की गैंग्स्टर मनीश सिंग की संपत्ती कुर्क, पुलिस ने करोड रुपे की संपत्ती कुर्क की तिरुपती में निर्मार आधीन, श्रीनवास, प्लाई ओवर का एक हिस्सा गिरा, दो मजदूरों की मौर अंदाबाद में ड्रंग एंड राइब का के, सेख श्वक्स ने फुटपार डिवाइडर से टक राई, व्यम डर्बलू कार, पुलिस ने किया रेस्ट राइबरैली के गंगा गंजिक श्वेत्र में विश्ली विभाग की टीम की बटाई, विश्ली चोरी की जांच करने पहुचे थी टीम सेनारे मनीपूर में तैनाथ अपनी खोजी, लेबरा, डोर, कुटे, मैडी की बचाईचान, हलिकॉप्टर से नागलेंड की दीमा पूर ले जाकर, बीमार, मैडी का कराया इलाज मुबई की गोरिगाउफ, फिल्म सिटी में सीरियल के सेट पर शावक के साथ घुसा तेंदुआ, सेट पर मौजूद, दो सो लोगों में मचा हड़ कम और इशा के काला हांटी में एक शक्षक ने उगाया नोके स्वादवाला मिया जाके, इंटरनेशनल मारकेट में आपकी कीमत धाई लाग रोपै के लो बारत वेस्ट इंडीज के बीच तीन मैचों की वंडे सिरीज का पहला मैच आज बाबढ़ो उसके केंसिंक्टो ओवल मैदान में दो नो टीमें होगी आमने सामने बारत और वेस्ट इंडीज के बीच शाम साथ बजे से शुरू होगा मुकावला रितुराज गायकवार टीम में शामिल ICC ने टेस्ट रैंकिंग जारी के बलेबाज ये शस्वी जैसवाल को 11 पायदान का फायदा 63 पे नंबर पर पहुचे टीम इंडिया के कैप्टन रोइच शर्मा को एकिस्थान का फायदा नौवे पायदान पर पहुचे वराट कोली ने 22 रेटिंग की चलांग लगाई ICC रेटिंग में 24 नंबर पर पहुचे न्यूजिलैंड के केन विल्यमसन टॉप पर बरकरार आस्ट्रेलिया के मानस लबुशेन दूसरे नंबर पर बार के बॉलर रवी चंदरन अश्विन गेंद बाजू के लिस्ट में टॉप पर मुहमद सीराच श्वेस्थान की चलांग लगा करते हैं तिस्वेस्थान पर पहुचे कमबोडिया के प्रदान मंत्री हुन से इन ने दिया स्थीपा 38 परशों से समाल रहते देश की कमान बेटा बनेगा उत्तरा धिकारी अमेरिका के नियॉक में एक जगन चुंबी क्रेन में लगिया क्रेन का उपरी हिस्था तूट कर सडख पर गिरा तुर्की में जंगल क्याक का कैर इंस्ताबूल के पास जंगल में आग भड़की हलिकॉप्टर और प्लेन की मदद से जंगल क्याक पर काबू पाने की कोशिश खरी दस हेक्टेर के लाके में पहली आग क्या राडवाडी का दिखा इंडियन बावी डॉल लुक फैशन शो के राम में पिंक ब्रिस में छाइन सनी देओल और अमिशा पतेल की फिल्म गदर टू का ट्रिलर लॉंच परिवार और देश के लिए पाकिस्तान में फिर गदर मचाते दिखे तारा सिंग गदर की तरह गदर टू में भी पाकिस्तान विरोधी डायलोग की भरमार इस बार बेटे से अलरजीत के लिए तारा सिंग पहुंचे पाकिस्तान गदर टू की ट्रिलर लॉंच की मौके पर दिखा सैनी दियोल और अमिशा पतेल का नोखा अंदास तारा सिंग और सकीरा बनकर पहुंचे दोनों फ्रिलर लॉंच में उतकर शर्मा और मनीशा वादवा से पूर स्टाकास्ट शामिल तारा सिंग का ट्रॉक और धोलनगाडे वाला टीम भी आई